Hello friends, welcome to my dish my Zayka. आज मैंने आपके साथ इस वीडियो में दो रेसिपी शेयर की हैं, जिसमें पहले ही रेसिपी होगी जीरा आलू और दूसरी रेसिपी यहाँ पे होगी बहुत ही सॉफ्ट और फुली फुली पूड़ियाँ। तो आप देख पाएंगे कि ये जो पूड़ियाँ हैं मैंने यहाँ पे बहुत ही सिंपल और इजी ट्रिक्स के साथ बनाई हैं, जिसमें मैं आपको एक टिप दूंगी जिससे कि जो पूड़ियाँ हैं वो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही फुली फुली बनेंगी और ठंडी होने के बाद भी ये बिल्कुल ऐसे ही सॉफ्ट बनी रहेंगी। तो अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटे नुमा निशान आता है उसे ज़रूर दबा लें। उससे क्या होता है, जब भी कोई नया वीडियो हम अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, देख लेते हैं हमें किन चीज़ों की यहाँ पे ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जीरा आलू बनाएंगे। तो जीरा आलू यहाँ पे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे छः से सात आलू लिए हैं, जिन्हें बॉईल करके और छील के रख लिया है। छोटे साइज़ के मैंने यहाँ पे लिए हैं। सरसों का तेल लिया है, हरा धनिया पत्ता लिया है, दो बारी कटी हुई हरी मिर्च, साथ में आधा नींबू का रस हम यूज करेंगे और एक दो पिंच हींग, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, छः सात लहसुन की कलियाँ, आधा छोटा चम्मच यहाँ पे गरम मसाला, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच मैंने यहाँ पे जीरा लिया है, क्योंकि हम यहाँ पे जीरा आलू बना रहे हैं तो यहाँ पे जीरे का हम ज़्यादा यूज करेंगे। साथ में नमक स्वाद के अनुसार, आधा चम्मच धनिया पाउडर। तो सबसे पहले हम एक पैन को गैस पे रख लेंगे और इसमें तेल डाल देंगे। सरसों का तेल अगर आप यूज करते हैं तो सब्जी काफ़ी अच्छी बनती है, अदरवाइज आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हैं। तेल के गर्म होने पे इसमें जीरा डाल देंगे और साथ में डाल देंगे हम इसमें हींग। जैसे ही जीरा ब्राउन हो जाएगा इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च और इसे एक बार थोड़ा सा हिला देंगे। उसके बाद हम इसमें जो हमने अदरक और लहसुन लिया है उसे यहाँ पे मैंने क्रश कर लिया है। आप चाहे तो गार्लिक जिंजर पेस्ट भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो इसे डाल दिया है मैंने और मिक्स कर लेंगे। इसे कुछ सेकंड्स के लिए ही हमें पकाना है, बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। उसके बाद मसाले डालेंगे तो गैस को कम कर देते हैं। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, साथ में धनिया पाउडर भी डाल देंगे और सभी मसालों को हम अदरक लहसुन के साथ मिला लेंगे। तो जब भी मसाले आप डालें तो यहाँ पे आप आंच को धीमा कर दें। आलू को मैंने ऐसे पीसेस में कट कर लिया है तो आलू को डाल दिया है। उसके बाद इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और आलू को एक बार मसालों के साथ में मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास आलू बॉईल किए हुए होते हैं तो ये सब्ज़ी बहुत झटपट बन जाती है, इसे बनाने में कोई भी टाइम नहीं लगता है।
तो मिक्स कर लें अच्छे से, इसे तब तक मिलाते रहें जब तक कि आलू के ऊपर मसालों की कोटिंग नहीं हो जाती है। तो आप देख पा रहे होंगे सभी मसाले अच्छे से आलू के ऊपर कोट हो गए हैं। तो अब बस हमें इसे कवर करना है। तो इसे ढक देंगे और लगभग तीन मिनट तक धीमी आंच पे पकने देंगे। तो तीन मिनट बाद मैंने ये लीड हटाया और आप देखेंगे तो एक बार इसे ऐसे मिक्स कर लें। अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे यहाँ पे गरम मसाला और साथ में आधा नींबू का रस। आप नींबू रस की जगह यहाँ पे एक चौथाई चम्मच आमचूर पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। मिक्स कर लें अच्छे से, या फिर आप यहाँ पे एक टमाटर का भी यूज कर सकते हैं। जब हमने मसाले डाले थे उस वक्त आप टमाटर डालकर और उसे गला लें। फिर से कवर करके एक से डेढ़ मिनट और पका लेंगे, जिससे कि गरम मसाले का फ्लेवर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो मैंने इसे डेढ़ मिनट तक और पका लिया है। तो ये सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी है। अब हम इसमें डाल देते हैं हरा धनिया पत्ता और इसे भी मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसे डिश आउट कर लेंगे। तो देखा आपने जीरा आलू बनाना कितना आसान है और वाकई में ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे पराठे के साथ या फिर पूड़ी के साथ बनाकर और सर्व करें। तो चलिए इसे सर्व करने के लिए बनाना स्टार्ट करते हैं पूड़ी। उसके लिए आप यहाँ पे आटा लीजिए, जितना भी आपका रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से आप आटा लें। मैंने यहाँ पे दो कप आटा लिया है और आटे को मैंने छान कर रख लिया है। अब इसमें हम नमक डाल देंगे। तो आधा चम्मच मैंने नमक डाल दिया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे अजवाइन दाना, क्योंकि पूड़ी में अगर अजवाइन नहीं डाला जाए तो उसमें अच्छा टेस्ट नहीं आता है। तो एक चौथाई छोटा चम्मच से भी कम अजवाइन दाना ऐसे हाथ पे क्रश करके डाल दें। और जब भी हम पूड़ी बनाते हैं तो इसमें ऑयल का यूज करते हैं, यानी मोयन का। तो बस इस रेसिपी में यही ट्रिक है कि आप मोयन की जगह यहाँ पे आधा कप दही का यूज कीजिए। इससे ये जो पूड़ी हैं बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही फूली फूली बनेंगी। तो सबसे पहले दही को ऐसे मिक्स कर लें आटे के साथ। अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है। हम इसमें पानी का अभी यूज नहीं करेंगे, पहले इसे मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो पानी को हमें एक बार में नहीं डालना है, बस हाथ पे पानी लेंगे और ऐसे छिड़कते हुए डालेंगे और फिर उसके बाद इसका डो लगाएंगे। तो आटे को हमें यहाँ पे थोड़ा टाइट ही गूंदना है, क्योंकि टाइट आटे से ही पूड़ियाँ अच्छी बनती है। और क्योंकि हमने यहाँ पे दही का यूज किया है, तो जब भी किसी भी चीज़ में आप दही का यूज करते हैं तो हम उसको जब रेस्ट कराते हैं वो तो एक बार थोड़ा सा लूज़ पड़ता है, तो इसलिए थोड़ा सख्त आटा मैंने यहाँ पे गूंदा है। अब इसे कवर करके दस मिनट के लिए रख देंगे।
तो मैंने यहाँ पे ये ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है और हमारे आटे को रेस्ट होते दस मिनट हो गया है। तो हमारा जो आटा है कुछ इस तरह का हो गया है, आप देख पा रहे होंगे। अभी हमें इसे अच्छे से मसलना है। इसमें हमें मसल मसल कर और अच्छे से चिकना करना है। तो आटे में जब तक अच्छे से लॉस नहीं आता है तब तक पूड़ियाँ हैं या फिर चपाती अच्छी नहीं बनती हैं। तो आटे को अच्छे से चिकना करें और उसके बाद नींबू के साइज की हम यहाँ पे पेड़ियाँ तोड़ लेंगे ऐसे। पूड़ी क्योंकि आपको जितने बड़े साइज की बनानी है उसी हिसाब से हमें यहाँ पे पेड़ियाँ तोड़नी होती हैं। तो अगर थोड़ी बड़े साइज़ की बनानी है तो आप थोड़ी बड़ी तोड़ें, छोटे साइज़ की बनानी है तो आप छोटे नींबू के साइज़ की पेड़ियाँ तोड़ें और ऐसे लोई बना लें। तो लोई यहाँ पे बनकर रेडी है। और हम यहाँ पे क्योंकि एक एक पूड़ी फ्राई करेंगे, अगर आप एक बार में ज़्यादा पूड़ियाँ फ्राई करना चाहते हैं तो एक बार में तीन से चार पूड़ियों को भी आप ऐसे बेल कर रख लीजिए और उसे किसी कपड़े से कवर करके रख दीजिए, जिससे कि उसके ऊपर पपड़ी नहीं आएगी और जब हम पूड़ी को फ्राई करेंगे तो अच्छे से फ्राई होगी। तो ऑयल हमारा बिल्कुल गर्म हो गया है अच्छे से, तो टेस्ट कर लेंगे इसे थोड़ा सा। तो थोड़ा सा डो डाल दिया है। डो डालते ही अगर ऊपर आ जाए तो ऑयल परफेक्ट है। तो अब इसमें पूड़ी डाल देंगे और पूड़ी को डालते ही हम ऐसे थोड़ा सा ऐसे इसे प्रेस करेंगे। तो आप देखेंगे ये पूड़ी बहुत ही जल्दी से फूल गई है और इसका जो कलर है बाकी जैसे हम नॉर्मली पूड़ी बनाते हैं उससे अच्छा आया है, आप देख सकते हैं। और ये बहुत सॉफ्ट पूड़ी बन के रेडी हो, होती हैं। आप देख पा रहे होंगे कितनी अच्छी ये पूड़ियाँ बनी हैं। इन्हें बनाना बहुत आसान है। तो दूसरी पूड़ी को मैंने बेल लिया है, इसे भी सेम प्रोसेस से हम ऐसे ही फ्राई करेंगे। तो आप देखेंगे कि दूसरी पूड़ी भी ऐसे अच्छी तरह से फूल गई है और इसे भी हम अच्छे से फ्राई होने के बाद बाहर निकाल लेंगे। तो बस हमें यहाँ पे एक एक पूड़ी बेलनी है और सेम प्रोसेस से यहाँ पे इन्हें फ्राई करना है। तो मैं यहाँ पे एक और इसमें डाल दूँगी और सभी को मैंने ऐसे ही यहाँ पे फ्राई कर लिया है। लगभग मैंने यहाँ पे दस से बारह पूरियाँ बनाकर तैयार की हैं। तो देखा आपने कितना आसान है इसे बनाना। बस आपको यहाँ पे मोयन में ऑयल की जगह दही का यूज करना है। और जो ये आपकी पूड़ियाँ बनकर तैयार होंगी ना, ये दो दिन तक भी ऐसे ही सॉफ्ट बनी रहेंगी। तो अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटे का निशान आता है उसे ज़रूर दबाएँ। Thanks for watching.